हेलो एवरीवन तो आज मैं लंच में बना रही थी कढ़ी, आलू बीन्स की सब्ज़ी और मेथी की रोटी। और आज मैं बना रही हूँ प्याज वाली कढ़ी। तो मैंने यहाँ पे लस्सी ले ली थी। लस्सी को मैंने पूरा एक दिन तक बाहर रखा था ताकि वो अच्छे से खट्टा हो जाए। लस्सी में बेसन मिलाकर पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दिया था और यहाँ पे मैं तड़का लगा रही हूँ मेथी, जीरा और साबुत धनिए के साथ। अब डाल दिया है लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट। अब बारी आती है प्याज डालने की। यहाँ पे मैंने ली है छोटी छोटी प्याज़ें, जिनको बोलते हैं सांभर अनियन। इनमें मैंने लगा लिया है कट और इसको डाल दिया है मैंने मसाले में। अब हल्दी डाल देंगे, इनको अच्छे से भून लेंगे। मसाले को अच्छे से भूनने के बाद लस्सी और बेसन के घोल को मैंने डाल दिया था इसमें। अब इसको चलाते रहना है और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर देना है। इससे ज़्यादा इसमें कुछ ऐड नहीं करना है। तो चलिए अब मैं बना लेती हूँ आलू बीन्स की सब्ज़ी। जीरे के साथ मैंने तड़का लगा दिया है, प्याज डाल दिए हैं। कटी हुई लहसुन और हरी मिर्ची अब मैंने इसमें डाल दिया है। लंच में मैं बनाती हूँ दो सब्ज़ियाँ, एक ग्रेवी वाली और एक सूखी सब्ज़ी। तो सूखी सब्ज़ी में मैं बना रही हूँ आलू बीन्स और ये देखिए इनको अच्छे से अब मैं भून लूँगी प्याज के साथ। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर अब हम इसको पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब टमाटर का पेस्ट इसमें ऐड कर देंगे और बेसिक मसाले जो आप डालते हो वो इसमें डाल देंगे। नमक और हरी मिर्ची तो मैं पहले ही डाल चुकी थी। अब बारी आती है हल्दी और गरम मसाला डालने की। गरम मसाला सब्ज़ी में काफ़ी अच्छा टेस्ट डेवलप कर देता है और ये गरम मसाला मैंने पीसा है घर पर ही। और आज मैं रोटियां बना रही हूँ मेथी वाली। मैंने मेथी को अच्छे से कट कर लिया था, साफ़ कर लिया था, अब इसको मिक्सर में ग्राइंड कर लिया था। इस तरीके से भी मेथी की रोटी बनाने पर लगती है बहुत ज़्यादा टेस्टी। मेथी का पेस्ट डालने के बाद आटा बहुत ही इजीली लग जाता है, बहुत ही सॉफ्ट लगता है बिना किसी परेशानी के और आपको अलग से पानी डालने की भी इसमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। रोटियां बेलने में भी कोई परेशानी नहीं आती, बहुत ही इजीली रोटियां बेल जाती है और खाने में भी ये लगती है बहुत ज़्यादा टेस्टी। अब एक के बाद एक फटाफट मैंने बना दी थी मेथी की रोटियां। विंटर्स में मेथी की रोटियां लगती है बहुत ज़्यादा टेस्टी। मैं विंटर्स में मेथी, बथुआ, पालक इन सब की रोटियां बनाती हूँ। ये होती है बहुत ज़्यादा हेल्दी और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। रोटी के बनते ही अगर आप उस पर घी लगा कर रख देते हो तो रोटियां रहती है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। हमारी कढ़ी और आलू बीन्स की सब्ज़ी और मेथी की रोटियां सब थे बनकर बिल्कुल रेडी। अब बारी आती है सर्विंग की। इस तरह की प्याज वाली कढ़ी लगती है बहुत ज़्यादा टेस्टी और आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें। और आप सोच रहे होंगे आज मैंने धनिया नहीं डाला, धनिया मैंने मेथी की रोटियों में ही डाल दिया था और हमारी हेल्दी सी थाली बनकर है बिल्कुल रेडी।